अगर आप जनमाश्टमी पर पेड़ पौधे काटते हैं तो ये अशुब माना गया है क्योंकि इस देन हमें पेड़ लगाने चाहिए ना कि काटने चाहिए हमारे घर परिवार में जितने सदस्य हैं सभी को पेड़ लगाने चाहिए इसे घर परिवार में सुक शांती आती हैं और सभी सदस्य अपना जीवन सुक पूर्वक व्यतीत भी करते हैं क्योंकि भगवान श्री कृष्ण ने महाभारत के आठवे अध्याय में खुद कहा है कि वो हर चीज में वास करते हैं और हर चीज उन में वास करते हैं इसलिए जनमाश्वी पर किसी भी चीज को नुकसान पहुचाने का विचार आप अपने मन से निकाल दीजे आप सभी लोग इस बात को तो जानते ही होंगे कि हिंदु धर्म में किसी भी व्रत और पूजा के दिन मानसाहारी भोजन का सेवन करना बिलकुल वर्जित माना गया है क्योंकि इस समय भगवान विश्णू की नित्रा का समय होता है और उनकी अनुपस्थिती में भगवान शिव उनकी सभी जिम्मेदारियां उठाते हैं इसलिए आप जनमाश्वी पर किसी प्रकार से भी शराग का सेवन और मानसाहारी भोजन का सेवन मत लिजे जनमाश्वी के त्योहार पर ब्रह्मचर्य का पालन करना बहुत ही आवर्शक है इस दिन भगवान की पूजा पवित्र मन से और पवित्र तन से करनी चाहिए अगर आप ब्रह्मचर्य का पालन नहीं करते हैं तो आपकी पूजा सफल नहीं हो पाती है ये आप निश्चित ही जान लीजे आप भूल कर भी जन्माश्मि पर तुलसी के पत्टे मद तोड़िये क्योंकि तुलसी भगवान विश्णू को बहुत प्रिये है एसा कहा जाता है कि माद तुलसी विश्णू भगवान से विवाह करना चाहती थी वो विश्णू को पत्टी के रूप में प्राप्त करना चाहती थी जिसके लिए तुलसी ने कठोर तपस्या भी की थी और तुलसी के पत्टे विश्णू की पूजा में भी अर्पित किये जाते हैं इसी लिए आप तुलसी के पत्ते एक दिन पहले भले ही तोड़ लिजे लेकिन जन्माश्ट मी के दिन इन्हें मत तोड़िये और तुलसी के पत्ते विश्णों की फूजा में भी अर्पित किये जाते हैं इसलिए आप तुल्सी के पत्ते एक दिन पहले भले ही तोड़ लीजे लेकिन जन्माश्टमी के दिन इन्हें मत तोड़ गए भगवान श्री कृष्ण अपने भगतों में किसी भी प्रकार का भेतभाग कभी नहीं करते हैं उनके लिए अपने सभी भगत एक ही जैसे हैं चाहें कोई भगत अमीर हो या कोई निर्धन ही क्यों न हो भगवान श्री कृष्ण के मित्र सुदामा भी तो गरीब थे लेकिन उनसे उनकी बहुत पक्की मित्रता थी और सुदामा भगवान कृष्ण को बहुत प्रिय थी इसलिए आप जनमाश्ट में ये दिन किसी भी निर्धन व्यक्ति को बिल्कुल भी अपमानित मत कीजिए क्योंकि इससे श्री कृष्ण नाराज हो सकते है भगवान कृष्ण को गायों से बहुत प्रेम था आप लोगोंने ज्यादतर उनकी तस्वीरों में देखा भी होगा कि वो गाये के साथ ही खेलते हुए नजर आते हैं ये इस बात का साक्षी है कि भगवान कृष्ण गायों से बहुत प्रेम करते थे और उनकी कितने करीब थे ऐसा माना जाता है कि जो भी व्यक्ति गाये की पूजा करता है उसको भगवान कृष्ण की कृपा अवर्शे ही प्राप्त होती है इसके अलावा जो व्यक्ति गाये का अपमान करता है उसको भगवान श्री कृष्ण की कृपा बिल्कुल भी प्राप्त नहीं होती और भगवान उसे कभी माफ नहीं करते इसलिए आप जनमाश्टमी के दिन गौशाला में दान कीजे लेकिन गाएं का अनादर मत कीजे गाएं की सेवा कीजे